हेलो फ्रेंड्स, हमारे YouTube channel banking 2D पे आपका स्वागत है। आज के हमारे वीडियो का टॉपिक है Vehicle Loan, जिसमें कि 2-Wheeler, 4-Wheeler और सभी तरह के कॉमर्शियल व्हीकल का समावेश होता है। ये Vehicle Loan कौन-कौन से पर्पज़ के लिए दिया जाता है? फर्स्ट जो है purchase of new 2-Wheeler, जिसे हम Bike Loan बोलते हैं। सेकंड जो है purchase of new 4-Wheeler, जिसे हम Car Loan बोलते हैं। ये दोनों जो लोन है उसे Retail Loan कहा जाता है, जिसको आपका एग्जिस्टिंग इनकम कैपेसिटी है उसके बेस पे दिया जाता है। मतलब आप अभी जो कमा रहे हो उसमें से आप लोन का रिपेमेंट कैसे करोगे, उसके हिसाब से ये लोन सैंक्शन होता है। थर्ड जो है purchase of new commercial vehicle, जिसमें Auto Rickshaw, Truck, Tempo वगैरह का समावेश होता है, जिसे MSME loan भी कहते हैं। मतलब ये एक बिजनेस लोन हो जाता है, जिसमें आप व्हीकल परचेज करोगे, उसमें से इनकम जनरेट करोगे और उसमें से रिपेमेंट करोगे बैंक का लोन। तो इसके लिए बैंकों के लिए ये लोन थोड़ा रिस्की हो जाता है, इसीलिए इस लोन में बैंक आपसे कोई सिक्योरिटी मांग सकती है। Bank also finances old vehicle age up to 3 years, मतलब बैंक नए व्हीकल के अलावा पुराने व्हीकल को भी फाइनेंस करती है, लेकिन उसका एज नॉर्मली 3 साल तक है, ऐसा प्रीफर करती है। Who will get loan, मतलब किस किस को ये लोन मिल सकता है। तो कोई भी इंडिविजुअल हो अबोव 18 इयर्स एज का तो उसे मिल सकता है, Firms या LLP को मिल सकता है या Companies को मिल सकता है। Quantum of Loan, मतलब लोन का अमाउंट क्या होगा, तो Minimum और Maximum अमाउंट के लिए नॉर्मली कोई रिस्ट्रिक्शन या लिमिट नहीं रहता है, पर 2-Wheeler Loan के लिए बैंक टू बैंक वेरी हो सकता है, 5 से 10 लाख तक का अपर लिमिट हो सकता है, मतलब Maximum आपको लोन 5 से 10 लाख तक 2-Wheeler के लिए मिल सकता है। और पुराना लोन है, पुराना व्हीकल है तो उसके लिए 20 टू 30 लाख तक का Maximum लिमिट का कैप हो सकता है, पर नए व्हीकल के लिए नॉर्मली कोई भी लिमिट नहीं रहता है। एज लिमिट क्या रहती है, तो 18 साल के ऊपर के आप पर्सन हो तो आपको लोन मिल सकता है। और एग्जिट एज जो रहेगा तो सैलरीड पर्सन के लिए नॉर्मली रिटायरमेंट एज रहता है, और नॉन सैलरीड पर्सन जिसमें कि बिजनेस पर्सन का समावेश होता है उसमें एग्जिट एज जो है Maximum 75 इयर्स तक का हो सकता है। मतलब आप कभी भी लोन लो तो 75 इयर्स से पहले आपका लोन क्लोज हो जाना चाहिए, उसी के हिसाब से आपका रिपेमेंट पीरियड जो है वो बैंक देता है।
रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या होगा, तो आज की डेट में rate of interest seven percent to eight percent तक चल रहा है सभी नेशनलाइज बैंकों में या रेप्यूटेड प्राइवेट बैंक्स में। तो वो जो है फ्लोटिंग रहता है, अभी ई बी एल आर से लिंक रहता है, तो हर तीन महीने में वो अपडेट होता है। अगर रेपो रेट बढ़ता है तो बढ़ेगा और कम होता है तो कम होगा। अभी हम पिछले चार पाँच साल का हिस्ट्री देखें तो नॉर्मली रेपो रेट कम ही हो रहा है, तो आपका इंटरेस्ट रेट भी कम ही हो जा रहा है। Repayment of term loan, repayment कैसे होगा ये Vehicle LOAN का? ये Vehicle LOAN जो है आपको एज अ टर्म लोन दिया जाएगा, उसको आपको ई एम आई में रिपे करना रहेगा मंथली बेस पे। तो मैक्सिमम रिपेमेंट पीरियड जो है वो सेवन इयर्स का रहता है, मतलब एटी फोर मंथ्स का। आ, उसमें कैटेगरी के हिसाब से अलग अलग हो सकता है। जैसे टू व्हीलर के लिए मैक्सिमम थर्टी सिक्स मंथ्स रहते हैं रिपेमेंट पीरियड, और फोर व्हीलर है नया है तो एटी फोर मंथ्स रहता है। अगर पुराना है तो नॉर्मली उसका मैक्सिमम उसकी जो बैलेंस लाइफ रहेगी, बाकी कितने चार साल तक चलेगा व्हीकल अच्छे से जो वैल्यूअर ने दिया है, तो उसके हिसाब से जो रिमेनिंग लाइफ रहती है उतना हो जाता है। Commercial Vehicle के लिए ये सिक्सटी टू एटी फोर मंथ्स रहता है, मतलब पाँच साल से साठ साल के बीच में वो बैंक में अलग अलग बैंक में अलग अलग हो सकता है। और Commercial Vehicle के लिए मॉरेटोरियम पीरियड भी मिलता है थ्री टू सिक्स मंथ्स के लिए। मार्जिन क्या रहेगा, तो टू व्हीलर के लिए मार्जिन नॉर्मली 25% रहता है, कुछ बैंक में अलग हो सकता है पर ऑन एन एवरेज 25% रहता है मार्जिन, मतलब 75% तक आपको टू व्हीलर के लिए फाइनेंस हो जाता है। फोर व्हीलर के लिए टेन टू फिफ्टीन परसेंट तक मार्जिन होता है, मतलब एटी टू एटी फाइव परसेंट तक, सॉरी एटी फाइव टू नाइन्टी परसेंट तक आपको फाइनेंस हो जाता है नए फोर व्हीलर के लिए। अगर Commercial Vehicle है तो fifteen percent to twenty five percent तक मार्जिन रहता है। Old Vehicle रहे तो फोर्टी टू फिफ्टी परसेंटेज तक का मार्जिन रहता है, मतलब उसमें फिफ्टी टू सिक्सटी परसेंट तक ही आपको फाइनेंस होगा। तो Old Vehicle में जो है आपको बहुत ही कम फाइनेंस होता है कंपेयर टू न्यू व्हीकल। और Old Vehicle के लिए नॉर्मली इंटरेस्ट रेट भी जो है वो नॉर्मल इंटरेस्ट रेट से कम से कम वन परसेंट ज़्यादा रहता है। तो बैंक लोन के हिसाब से Old Vehicle इतना प्रेफरेबल नहीं रहेगा आपको। उसमें एक तो इंटरेस्ट रेट ज़्यादा रहता है, मार्जिन भी ज़्यादा रहता है और रीपेमेंट पीरियड जो है वो भी आपको मैक्सिमम बैलेंस लाइफ जो है उसका तब तक ही मिलेगा। तो पूरा आपको सेवन इयर्स तक कभी नहीं मिलेगा, वो चार से पाँच साल तक ही नॉर्मली मिलता है आपको। हाँ फ्रेंड्स, यहाँ पर हम एक एग्जांपल के थ्रू वो व्हीकल कॉस्ट के हिसाब से लोन कैसे सैंक्शन होता है वो देखेंगे। जैसे यहाँ पे हम एक एग्जांपल ले रहे हैं कि एक हम Hyundai क्रेटा कार परचेज कर रहे हैं, उसका एक्स शोरूम प्राइस जो है अप्रोक्सीमेटली टेन लाख रुपीस है, हम राउंड कर दिया यहाँ पे।
हाँ, जिसका RTO charges, registration charges जो है फिफ्टी फाइव थाउजेंड हम कंसिडर कर रहे हैं यहाँ पे, और इंश्योरेंस चार्जेस जो है वो फिफ्टी थाउजेंड कंसिडर कर रहे हैं, और एडिशनल एक्सेसरीज कुछ कंसिडर कर रहे हैं फाइव थाउजेंड रुपीज़ का। हाँ, तो टोटल उसका व्हीकल का प्रोजेक्ट कॉस्ट तो हो जाएगा इलेवन लाख टेन थाउजेंड। उसमें से हम एक बैंक का मार्जिन फिफ्टीन परसेंट कंसिडर कर ले हैं यहाँ पे, तो वो हो जाएगा one lakh sixty six thousand five hundred. तो बैंक लोन एलिजिबिलिटी जो हो जाएगा प्रोजेक्ट कॉस्ट के हिसाब से nine lakh forty three thousand five hundred. Friends, हम अभी देखेंगे income calculation for loan eligibility. मतलब जितने भी Retail Loan है जिसमें एग्जिस्टिंग आपका इनकम कैपेसिटी देखा जाता है, उसमें ये चीज़ें हमेशा देखी जाती है। जैसे हमने हाउसिंग लोन वाले वीडियो में भी देखा था कि एग्जिस्टिंग इनकम आपकी किस तरह से कैलकुलेट की जाती है। अगर आपकी इनकम जो है yearly income up to three lakh रहती है तो उसमें फिफ्टी परसेंट तक ईएमआई कैलकुलेशन के लिए कंसिडर किया जाता है। अगर yearly income three lakhs to ten lakh तक होती है तो सिक्सटी परसेंट तक ईएमआई कैलकुलेशन के लिए कंसिडर किया जाता है, और टेन लाख से ज़्यादा है तो सेवेंटी परसेंटेज तक ईएमआई कैलकुलेशन के लिए कंसिडर किया जाता है। Commercial Vehicle Loan जो रहता है वो डीएससीआर के बेस पे रहता है, मतलब उसमें आपकी एग्जिस्टिंग इनकम नहीं देखी जाती, आप अभी कितना कमा रहे हो वो नहीं देखा जाता। उसमें यही देखा जाता है कि एक प्रोजेक्ट रिपोर्ट बनाना रहता है, उसमें ये रहता है कि आप ये व्हीकल परचेज कर रहे हो तो एक महीने में आप इतना चलाओगे, उसमें से इतना इनकम करोगे, तो ये जो इनकम है वो आपके ईएमआई से कम से कम 1.5 परसेंट जितना रहना चाहिए, मतलब डेढ़ गुना ज़्यादा रहना चाहिए, ताकि उसमें से आप इजीली ईएमआई पे कर सको। तो फ्रेंड्स यही है कि D S R, D S C R जो है 1.5 एवरेज होना चाहिए। अगर पाँच साल के लिए आप लोन ले रहे हैं तो पाँच साल का एवरेज D S C R one point five percent से कम नहीं होना चाहिए, ये बैंक चाहती है। सैलरीड पर्सन का इनकम कैलकुलेशन कैसे होता है वो हम देखेंगे। तो सबसे पहले तो वो कंफर्म्ड एम्प्लॉय होना चाहिए और उसके जो लास्ट तीन से छः महीने की सैलरी स्लिप बैंक मांगेगा या फिर वो इनकम जो है वो कंसिडर किया जाता है। अगर और कोई इनकम है आपका, रेंट इनकम है या एग्रीकल्चर इनकम है तो वो भी कंसिडर किया जा सकता है, लेकिन वो आईटीआर में रिफ्लेक्ट होना चाहिए। और नॉन सैलरीड पर्सन मतलब बिजनेस या प्रोफेशनल्स है तो उसका इनकम कैलकुलेशन कैसे होता है, तो उनका नॉर्मली लेटेस्ट इनकम आईटीआर जो है उसका इनकम कंसिडर किया जाता है। अगर इनके तीन आईटीआर में, पिछले तीन आईटीआर में ईयर टू ईयर डिफरेंस जो है 25 परसेंट से ज़्यादा है तो एवरेज लिया जाता है तीन साल का।
फ्रेंड्स, हम यहाँ पे देखेंगे इनकम के हिसाब से लोन कैसे सैंक्शन होता है। तो सभी इनकम बेस्ड लोन जो भी रहते हैं उसमें सबसे पहले ईएमआई फैक्टर कैलकुलेट करता है बैंक। तो वो क्या होता है, अगर लोन अमाउंट वन लाख कंसिडर करते हैं, इंटरेस्ट रेट जो भी एग्जिस्टिंग इंटरेस्ट रेट है वो कंसिडर करेंगे। यहाँ पे हमने सेवन पॉइंट फाइव परसेंट लिया है। और लोन टेन ईयर, जिस लोन टेन ईयर के लिए हम लोन देना चाहते हैं वो लोन टेन ईयर ले लेते हैं। तो सेवन ईयर्स यहाँ पे हम ले रहे हैं एटी फोर मंथ्स। तो ई एम आई फैक्टर जो हो जाएगा वन फाइव थ्री फोर, मतलब ये जो है वन लाख के लिए एग्जिस्टिंग इंटरेस्ट रेट और एग्जिस्टिंग टेनर के लिए ई एम आई हो जाएगा, तो वो है वन फाइव थ्री फोर, उसे एक बेस के रूप पे लिया जाता है। तो यहाँ पे हम एक मंथली सैलरी कंसिडर कर रहे हैं फोर्टी थाउजेंड रुपीज़, जिसका सिक्सटी परसेंटेज जो है, जो हम ई एम आई के लिए कंसिडर करने वाले हैं वो ट्वेंटी फोर थाउजेंड हो जाएगा। तो लोन एलिजिबिलिटी हो जाएगी वो twenty four thousand divide by one five three four, मतलब इनकम के हिसाब से आपकी लोन एलिजिबिलिटी बन रही है फिफ्टीन लाख सिक्सटी फोर थाउजेंड। तो लोन सैंक्शन जो होगा ये दोनों में से जो Minimum रहेगा। तो व्हीकल कॉस्ट का जो एलिजिबिलिटी है वो हमारा बन रहा था 9.43 और इनकम के हिसाब से जो एलिजिबिलिटी बन रहा है वो 15.64। तो ये दोनों में से जो लोअर रहेगा वो बैंक फाइनेंस करेगा। तो यहाँ पे हमको 9.43 लैक्स का बैंक फाइनेंस मिल जाएगा। हाँ, ई एम आई किस हिसाब से फिक्स होता है, ई एम आई डायरेक्ट आप ई एम आई कैलकुलेटर से भी कैलकुलेट कर सकते हैं, या फिर जो है लोन अमाउंट सैंक्शन करने वाला है बैंक इंटू ई एम आई फैक्टर से उसे मल्टीप्लाई कर दीजिए। तो यहाँ पे जो है 9.43 इंटू वन फाइव थ्री फोर हो जाएगा, तो वो बन जाएगा 14,466। सिक्योरिटी या गारंटी क्या रहेगा, तो फ्रेंड्स यहाँ पे 2-Wheeler और 4-Wheeler के लिए हाइपोथिकेशन ऑफ व्हीकल सिर्फ रहता है सिक्योरिटी में, क्योंकि वो एग्जिस्टिंग आपका इनकम है, अभी जो आप कमा रहे हो उसके बेस पे मिलता है, तो इसीलिए बैंक उसमें थोड़ा सेफर महसूस करती है, उसमें सिर्फ हाइपोथिकेशन ऑफ व्हीकल का सिक्योरिटी लेते हैं। और Commercial Vehicle Loan के लिए जो है वो हाइपोथिकेशन के अलावा कुछ C G T M S C cover या फिर कोलेटरल सिक्योरिटी बैंक डिमांड करती है, क्योंकि ये कंपेरेटिवली ज़्यादा रिस्की है। तो अप टू टेन लाख के लोन के लिए normally C G T M S C loan, C G T M S C cover compulsory रहता है और उसमें कोलेटरल सिक्योरिटी बैंक डिमांड नहीं कर सकता है। पर अबव टेन लाख के लोन के लिए बैंक आपके पास ऑप्शन रहता है, या आप C G T M S C cover लो या फिर आपके पास कोलेटरल सिक्योरिटी हो, घर हो या ऑफिस हो, वो उनको सिक्योरिटी में दे सकते हैं बैंक को। C G T M S C cover के लिए कुछ फीस रहता है ईयरली, वो आपको पे करना रहता है, वो नॉर्मली 1.5% टू 2.4% तक ईयरली हो सकता है। थर्ड पार्टी गारंटी जो है वो मैंडेटरी नहीं है, पर कुछ केस में बैंक आपसे मांग सकता है गारंटी, जैसे कि आपका सिबिल स्कोर जो है वो रिक्वायर्ड स्कोर से थोड़ा कम हो या फिर पार्टनरशिप फर्म हो तो उसमें पार्टनर्स की गारंटी कंपलसरी रहती है। Companies में भी डायरेक्टर्स की गारंटी कंपलसरी रहती है।
एक्सपेंसेस क्या क्या आएंगे आपको Vehicle Loan सैंक्शन करवाते समय? तो नॉर्मली एक प्रोसेसिंग चार्ज रहता है जो वन परसेंट प्लस जीएसटी रहता है, या फिर कुछ बैंक में ये फिक्स है जैसे वन थाउजेंड और one thousand five hundred plus GST. Maximum time तो ये वेव ही रहता है, बैंकों में कोई ना कोई Car Loan के लिए कैंपेन चलता रहता है। तो नॉर्मली आप new four wheeler car purchase कर रहे हो तो उसमें प्रोसेसिंग चार्ज नॉर्मली वेव रहता है। वैल्यूएशन चार्जेस रहता है वन थाउजेंड टू टू थाउजेंड, अगर वो सिर्फ पुराने व्हीकल के लिए ही लागू पड़ता है। अगर आप पुराना व्हीकल परचेज कर रहे हैं अप टू थ्री इयर्स का, तो बैंक अपने वैल्यूअर से उसका वैल्यूएशन करवाएगी और उसका फोर्टी परसेंट मार्जिन निकाल के आपको सिक्सटी परसेंट तक फाइनेंस होता है। तो यही वैल्यूएशन चार्जेस आपको वन थाउजेंड टू टू थाउजेंड तक उसमें पे करना पड़ सकता है। हाइपोथिकेशन चार्जेस, तो फ्रेंड्स ये हाइपोथिकेशन चार्जेस जो है वो एक स्टैम्प ड्यूटी भरना पड़ता है आपको स्टेट के हिसाब से। तो गुजरात का केस ले ले तो पॉइंट टू फाइव परसेंट रहता है। तो जैसे दस लाख का लोन है तो पच्चीस सौ रुपये का आपका स्टैम्प ड्यूटी हाइपोथिकेशन के लिए पे करना पड़ जाएगा। Friends thank you for watching our channel. अगर आपको हमारे वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो उसे लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और उसे सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना मत भूलिए। और कोई क्वेश्चन है आपके माइंड में तो कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करिए। Thank you.